नमस्कार, मैं मीनू M S Divya disha में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको जो काफ़ी दिनों से कई लोग कह रहे थे कि जो मोटापे का जो है ये आप कोई दवाई बताइए या जो है आपको मोटापे के विषय में कुछ जो है आपको जानकारी देना चाहती हूँ कि मोटापा हम कैसे दूर करेंगे। तो सबसे पहले मैंने कई वीडियो डाले हैं, उसमें ड्रिंक्स भी डाली हैं, जो चाय है, उसका पेय है, जैसे काढ़ा है, और भी काफ़ी चीज़ें हमने डाली हैं। और उसको अगर आपने ध्यान से देखा होगा मेरा वीडियो पूरा, तो आपको एक से दो महीने में ज़रूर लाभ हुआ होगा। क्योंकि जो है कोई भी ऐसी कोई चीज़ मैंने नहीं डाली है जो कि आपको नुकसान करे या फ़ायदा ना करे। और अगर आप मेरा पूरा वीडियो देखेंगे, अगर आपने हो सकता मैंने चार से पाँच चीज़ बताई हो और उसमें आपने पूरा ध्यान से नहीं देखा हो, तो पूरा जब तक आप पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो सारा सामान आपको अच्छे से पता नहीं होगा, इस कारण आपको पूरा आपको लाभ नहीं मिल सकता है। तो मैं आज आपके लिए विशेष लेके आई हूँ, जो कि मोटापे को ही लेके मैंने बनाया है ये वीडियो, कि हम अपने मोटापे को, क्योंकि आजकल बहुत लोग परेशान हैं इस चर्बी को बढ़ते हुए देख के काफ़ी लोग ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, जो कि हमारे खान पान का भी बहुत ज़्यादा इसमें प्रभाव पड़ता है। और आजकल का जो दूषित वातावरण है, सभी तरह के हर तरह से मोटापे कई तरह से आता है। कुछ खान पान से आते हैं, कुछ बीमारी से आते हैं, और कुछ जो है लोग ज़्यादा डाइटिंग करते हैं उससे भी फूल जाते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आपको सबसे पहले सवेरे जो है सुबह में उठ के गर्म पानी कर लें। और दूसरी बात, जिसको एसिडिटी है वो गर्म पानी नहीं, वो नॉर्मल से थोड़ा सा गुनगुना पानी लेगा और उसमें आप नींबू और जो है थोड़ा सा शहद मिला के आप सवेरे की मॉर्निंग जो आपको पानी पीना है उसमें आप डाल के ऐड करके पियेंगे तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। लेकिन निरंतर करने से ही लाभ होता है। आपने सोचा कि पंद्रह दिन करेंगे, पंद्रह दिन के बाद में आपने देखा कि मेरा तो वजन कम हो ही नहीं रहा है, तो आप उसको करना बंद कर देते हो। लेकिन ये बहुत ज़्यादा ख़राब बात हो जाती है, क्योंकि आप निरंतर किसी भी चीज़ को, कहते हैं कि लोहे को भी अगर रस्सी के द्वारा काटते हैं तो वो भी जो है कटने लगता है। तो हम जब निरंतर प्रयास किसी चीज़ का करते हैं तो ये तो चर्बी की बात है, ये तो मोटापे की बात है, वो आपको उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन आप उसको रेगुलर ही करिए और निरंतर इसके लिए आप प्रयास करते रहें। तो ये जो चीज़ें बताई जाती हैं तो ये आप जब तक किसी डॉक्टर के पास भी आप अगर जाते हैं किसी दवा के लिए, कोई उपचार के लिए जाते हैं, तब भी डॉक्टर दो से चार महीने के लिए मेडिसिन का कोर्स बताते हैं। तो ये भी एक हमारा बीमारी ही है मोटापा, तो इसको भी हमको अगर काटना है चर्बी को तो हमको निरंतर इसमें बिना परेशान हुए लगे रहना चाहिए। तो आज मैं आपको लेके आई हूँ, पहला टिप दिया है मैंने आपको गुनगुने पानी में, जिसको एसिडिटी है वो बहुत गर्म पानी नहीं पिएगा और जो जिसको जो है एसिडिटी नहीं है उसके लिए तो बहुत बढ़िया है। आप खूब गर्म पानी पीजिए, खौलता हुआ पानी लें और उसमें जो है आप नींबू, आधा नींबू अगर एक पी सकते हैं तो एक नींबू और थोड़ा सा एक चम्मच शहद डालिए। उसमें आपको शहद से एनर्जी भी आएगी और नींबू विटामिन सी होता है जो हमारे अंदर की काफ़ी रोगों को जड़ से बिल्कुल निकाल फेंक देगा। और दूसरा, आपके अंदर एनर्जी भरपूर रहेगी। अगर आपका जो भी वेट लूज हो रहा है तो उससे कमजोरी नहीं आएगी। और दूसरा मैं आपके लिए बताना चाहूँगी कि जो जैसे कि आप खाना खाते हो तो खाना खाने के, हर खाना खाने के बाद में आप आधा कप बिल्कुल गर्म, जैसे आप गर्म चाय पीते हैं उसी तरह का गर्म पानी लेके अपने साथ में रखिए और रखने के बाद में ढक के रख लीजिए। उसके बाद जब आप एक बाइट लेते हैं मुंह में, उसके खाने को खूब अच्छे से चबा के खाएंगे तो उसके बाद में एक सिप लीजिए आप पानी का। इस तरह से हर कौर के बाद में एक घूंट आप पानी पियेंगे, बिल्कुल जैसे गर्म चाय पी रहे हैं, तो उससे भी बहुत ज़्यादा वेट लूज होता है। और दूसरा, आप सात बजे से पहले खाना खा लें शाम को। अगर कोई परेशानी है तो अगर आपने इतना भी किया उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। आप चाहे मेरी बात अगर आपको अच्छी नहीं लग रही है, सच्ची नहीं लग रही है, तो आप आजमा के देख लीजिए। अगर आपने दो से तीन महीने रेगुलर छः बजे, साढ़े छः, पौने सात, सात तक खाना खा लिया शाम को, तो आपको डिनर किया आपने समय से, तो आपका वेट वैसे भी लूज होने लगे, काफ़ी जो है वेट कम होगा। और दूसरा मैं बताऊंगी कि ये जो त्रिफला है, त्रिफला बहुत फ़ायदा करता। मैंने त्रिफला का काढ़ा भी बताया था जो मॉर्निंग में लेना है, रात को भिगो के रखना है, और वो मेरा वीडियो आप देख लीजिएगा। और दूसरी बात कि त्रिफला अगर आप नहीं भिगोया है आपने तो कोई दिक्कत नहीं है। आप रात को जब सोने से पहले आप गर्म पानी के साथ में, आप गुनगुने या गर्म पानी के साथ में एक से डेढ़ चम्मच त्रिफला डेली करीब एक महीने आप खाएंगे तो उसमें भी आपको काफ़ी फर्क मिलेगा। अब ये देखिए मैं आपके लिए लाई हूँ गोध गो झरन गोधन अर्क है, जो कि गाय के यूरिन से के अर्क जो उसके द्वारा अर्क निकाला जाता है, तो उससे इसको, और ये रही मेदा, ये देखिए मेदो हर वाटी, तो इसको आपको दोनों लेना है। आपको एक अगर बहुत ज़्यादा मोटापा है तो आप जो है इसकी दो टैबलेट ले लीजिए और ये जो है इसका आप जो है एक से डेढ़ चम्मच पानी में मिक्स करके गुनगुने पानी में आप इसको पियेंगे पहले और इसके बाद में मेदोहर वटी का जो है दो टैबलेट लेंगे। अगर कोई आ, कम करना मतलब ज़्यादा मोटापा नहीं है तो एक टैबलेट ले सकता है। इसको खा के आप जो है डेली आप देखेंगे कि तीन महीने में आपका कम से कम पाँच से छः किलो वज़न कम हो जाएगा। और ये रही तुलसी अर्क जो कि मैं आपको बताऊँगी कि ये हर किसी के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है। और इसको संडे को छोड़ के यानी इतवार यानी रविवार वाले दिन नहीं पीना चाहिए। और रोज़ आपको इसका सेवन करना चाहिए। सेवन करने से काफ़ी काफ़ी लाभ होते हैं। सर्दी, जुकाम, खांसी, ज्वर, दस्त, उल्टी व मंदाग्नि में भी जो है बहुत ज़्यादा उपयोगी है। यहाँ तक कि इसके, इसका सेवन करने से कैंसर तक की रोग भी बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाते हैं। तो अगर कैंसर का रोगी है, नहीं है तो सेवन करना शुरू कर देना चाहिए। अगर आपको अर्क नहीं, आपको डायरेक्ट तुलसी का पत्ता खाना है तो तुलसी के पाँच पत्ते सुबह सुबह खाली पेट खा के खूब चबा के धो, पहले सबसे पहले आपको धोना है। वॉश करने के बाद में आप जो है खूब अच्छे से उसको दांत में चबा लीजिए। उसके बाद में पाँच से सात तुलसी के पत्ते, उससे स्मरण शक्ति भी बढ़ती है और तेज बढ़ता है अपना और सात्विकता आती है और कैंसर तक के घातक रोग भी नष्ट होने लगते हैं। अगर जिसके हैं उसके नष्ट होने लगेंगे और जिसके नहीं हैं उसके होंगे नहीं। तो ये बैक्टीरिया को मारती है तुलसी। और दूसरी बात कहा जाता है, जहाँ जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहाँ पे निगेटिव ऊर्जा नहीं आती है, समझ लीजिए, और निगेटिविटी नहीं रहती है। तो आप अगर इसको खाते हैं, इसका सेवन नियमित करेंगे आप खाली पेट, तो आपको बहुत फायदा होगा। और इसके साथ में आपको गुनगुना पानी एक गिलास लेना है। नियमित आप खाली पेट अगर करते हैं तो सभी रोग जो हैं आपके धीरे धीरे भागने लगेंगे। तो ये मैं आपके लिए ये जड़ी बूटी और ये जो भी मेदोहरवटी ये सब लेके आई हूँ, जो ये दिखाने के लिए कि आपको चुटकी में आप कैसे अपने मोटापे को नियमित सेवन करने से इसका कम कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। लेकिन आप पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको लाभ होगा और आप शेयर करेंगे तो दूसरों को भी लाभ होगा। और मैं आपका इतना लंबा समय ले लेती हूँ इसलिए बहुत ज़्यादा सॉरी। और अभी तक मैं वीडियो ज़्यादा डाल नहीं पाई थी क्योंकि मैं आउट ऑफ स्टेशन थी, इसके लिए भी मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ। और इसी के साथ में मैं विदा लेती हूँ। Bye, good day.